Welcome back to CareerCouch with Shubhankar. दुनिया का सबसे छोटा शब्द है माँ, लेकिन उसका बहुत ही बड़ा मायने है मातृत्व। तो जी हाँ, सभी माओ को आज मदर्स डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं। Happy Mother's Day to everyone. Mother's Day celebrate करने के लिए टेंडर हार्ट स्कूल ने इनवाइट किया था मोहसिना मिर्ज़ा मैम ने, जो कि वहाँ की वाइस प्रिंसिपल है, और उन्होंने बहुत ही खूबसूरती के साथ हमें वहाँ पे मदर्स डे में पार्टिसिपेट करने के लिए जो छोटे-छोटे बच्चे हैं, टॉडलर से लेके क्लास ट्वेल्थ तक, एक कंपटीशन का आयोजन किया था, जो कि था फ़ोटो कॉन्टेस्ट। अपने अपने माओ के साथ बच्चों ने कितनी खूबसूरत के सा-, खूबसूरती के साथ फोटोग्राफ सिलेक्ट किया था एंड बहुत ही अच्छे से उन्होंने अपने एक्सप्रेशंस के ज़रिए से हमें बताया कि कैसे उनकी माँ उनके लिए कितनी प्यारी है और कितने अच्छे अच्छे मोमेंट्स उन्होंने अपने माँ के साथ स्पेंड किया। तो जी हाँ, इसी के साथ बहुत ही अच्छा एक और कॉन्टेस्ट का आयोजन भी उन्होंने किया था, जो कि था कार्ड मेकिंग। तो बच्चों ने जो है डिफरेंट एज ग्रुप्स के जो बच्चे थे उन्होंने फोटोग्राफ्स के साथ और अपनी क्रिएटिविटी के साथ ये ग्रीटिंग कार्ड्स बनाया था मदर्स डे के लिए। और साथ ही साथ जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ के जो स्टूडेंट्स थे उन्होंने भी अपने माओ के लिए स्टोरी बुक्स बनाए थे, जहाँ पे अपने बहुत ही अच्छी कंटेंट राइटिंग के साथ उन्होंने अपने एक्सप्रेशंस और मदर्स डे के लिए ग्रीटिंग्स जाहिर की। तो जी हाँ, हमने जो है बहुत ही अच्छे से Mother's Day Tender Heart School में सेलिब्रेट किया and thanks to Isha ma'am जो कि टेंडर हार्ट स्कूल की डायरेक्टर है एंड रश्मि मैम जो कि प्रिंसिपल है। Thank you so much for inviting CareerCouch team and again happy Mother's Day to all the ma'am moms out there.
Class 2 feel immense pleasure.
Good morning, judges. I, Shrestha Nigam of class 7, completely agree with my dear friend, as mother is the one who fights against all the odds to make her child happy. I would like to cherish one such nostalgic moment with you all. When 2 years back, I had to participate in a school competition. My mother was down with viral fever. Still, she got up at 3 in the morning, arranged my costumes and props, and I won the first prize in the competition. All the credit goes to my mother. Thank you.
तो जी हाँ, once again happy Mother's Day to all the mothers. And चलते हैं स्टूडियो में आज के एपिसोड के साथ Shubhankar जी के पास।
नमस्कार दोस्तों, तो एक बार फिर से आप सबका स्वागत है CareerCouch with Shubhankar। दोस्तों, हमने मेडिकल के ऊपर कई बार कई प्रोग्राम्स किए, कई एपिसोड्स हमारे ऐसे हैं जिसमें हमने मेडिकल रिलेटेड करियर के विषय में बातचीत की। लेकिन एक और दायरा आता है, वो दायरा होता है legal aspect in medical practices. उसको कंप्लीटली आजकल legal aspect for medical and managerial practices भी कहा जाता है। तो ये जो लैम्प जो, अ, प्रोग्राम है, ये बेसिकली ये जो है वो बे-, अ, डॉक्टर्स को थोड़ा सा मजबूती देने के लिए था। जनरली क्या होता है कि डॉक्टर्स भी इंसान हैं, उनके द्वारा भी कुछ गलतियां हो सकती हैं, त्रुटियां हो सकती हैं, उन त्रुटियों की वजह से कई बार मरीजों की मृत्यु तक हो जाती है। और इस वजह से कई बार कई अस्पताल प्रशासन को बड़ी बड़ी मशक्क़त करनी पड़ती है, बहुत तर-, बहुत तरीके के जो, अ, डिस्टर्बेंस हो जाती हैं, जहाँ पे जो तीमारदार होते हैं वो थोड़ा अग्रेसिव हो जाते हैं और, अ, डॉक्टर्स के ऊपर हाथ उठा देते हैं। ऐसे कई जो है, अ, प्रॉब्लम्स देखी गई हैं। उसके साथ-साथ लीगल इश्यूज भी हैं। डॉक्टर्स को सीव कर दिया जाता है, एडमिनिस्ट्रेशन को सीव कर दिया जाता है। तो वहाँ पे बात कहीं ना कहीं, खैर हम लोग कंज्यूमर प्रोटेक्शन की तो करते हैं, लेकिन what about medical practitioners, उनके प्रोटेक्शन की बात क्या, what about hospital administration, उनके प्रोटेक्शन का क्या। इन कुछ बातों को जो है थोड़ा गंभीरता से लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज के दिन में ऐसी कई चीज़ें हो रही हैं, क्योंकि जब से कोविड चला है तो नेचुरली, अ, अस्पताल भी भरे रहते हैं, जितने, अ, आपके नर्सिंग होम्स हैं वो भरे रहते हैं, और इन जगहों पे होने वाली जो त्रुटियां हैं, जो डॉक्टर्स के साथ जो, अ, अ, जो, अ, पेशेंट डॉक्टर्स जो रिलेशनशिप है वो भी बहुत ज़्यादा अब स्ट्रिंजेंट होने लगा है। अ, कहीं ना कहीं आपस में टकराव हो जाता है। इन सब बातों के लिए लीगल प्रैक्टिसेस का मेडिकल के साथ एसोसिएशन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। एक बहुत अच्छा करियर निकल के आया साहब। एमबीबीएस एमडी करने के बाद लोग लीगल स्टडीज़ करते हैं, यानी एलएलबी करते हैं।
वो लोग विशेषकर मेडिकल प्रैक्टिशनर्स के सेफगार्डिंग के लिए, उनके राइट्स के सेफगार्डिंग के लिए, उनके सेफ्टी के लिए, हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन की सेफ्टी के लिए विशेषकर काम करते हैं। आज इसी सिलसिले में हम बात करेंगे डॉक्टर आर Harshawardhan जी से। डॉक्टर आर Harshawardhan न सिर्फ SGPGI Lucknow के HOD हैं एंड हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन, वो अभी हम जब लैम्प की बात कर रहे थे तो यहाँ पे academy of hospital administration AHA के यूपी चैप्टर के प्रेसिडेंट भी हैं और आज वो बताएंगे कि बेसिकली what is LAMP. तो आइए बात करते हैं डॉक्टर Harshawardhan जी से। सर, बहुत बहुत स्वागत Career Couch के इस प्लेटफॉर्म पर, प्राइम टीवी पर।
Thank you very much for inviting me here.
Thank you sir. पहले भी हमारे प्राइम टीवी के स्टूडियो पे आ चुके हैं और हमने पिछली बार बात की थी हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर। आज sir academy of hospital administration पर हम बात करेंगे, लैम्प के ऊपर आज आप रोशनी डालेंगे। थोड़ा बताएं what is LAMP.
शुक्रिया मुझे यहाँ बुलाने के लिए और अ, मेरे विचार अ, जो बिंदु आपने उठाए हैं उस पर रखने का मुझे अवसर देने के लिए। आपने कहा कि लैम्प पर अ, प्रकाश डालें या एकेडमी ऑफ हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन पर प्रकाश डालें या लॉ और मेडिसिन ये दोनों कैसे जुड़े हैं, इन पे अपनी मैं बात रख लूँ। मैंने ये नोटिस किया, मैंने ये ऑब्ज़र्व किया कि जब एक एक रॉ स्टूडेंट जो उसने प्लस टू किया है और वो मेडिकल एंट्रेंस लेकर के मेडिकल कॉलेज में जाता है, फिर वो M B B S, M D, post doctoral, you know, he becomes a doctor, he becomes a specialist and becomes super specialist. All through this training, इस पूरी ट्रेनिंग प्रक्रिया के दौरान धीरे धीरे वो किसी एक विषय का विशेषज्ञ हो जाता है, इसके पास जानकारी होती है, स्किल होता है और वो फ्रेम ऑफ रेफरेंस होता है, देखने का नज़रिया होता है कि उस स्पेशलिटी के पेशेंट के लिए को कैसे देखा जाए। लेकिन इस पूरी प्रक्रिया के दौरान सिवाय कुछ मेडिको लीगल कुछ कुछ डायमेंशन जैसे पोस्टमार्टम है या कुछ स्पेसिफिक क्राइम्स जो आ, हैं और या फिर एज डिटर्मिनेशन वगैरह है, कुछ इन बिंदुओं पे जुरिस्प्रूडेंस सब्जेक्ट के अंदर हम लोग की पढ़ाई होती है, वो भी सिर्फ यूजी के लेवल पे बहुत थोड़ी सी, जहाँ पे एक इस बात का परिचय कराया जाता है कि एक चिकित्सक के लिए कुछ सम वेरी स्पेसिफिक सेट है लॉ का, वेरी एक्सप्लिसिट और बहुत प्रिसाइज जो है उस पर जानकारी दी जाती है। लेकिन हेल्थ केयर आज ऐसा नहीं है।
अगर आप आज देखेंगे तो एक हॉस्पिटल को चलाने के लिए लगभग पचहत्तर तरह के परमिशन लेने होते हैं, licence different you know under different acts, rules, regulations, statutes and different other authorities.
<laughs>
एक एक डॉक्टर को अपना क्लिनिक या नर्सिंग होम या हॉस्पिटल या इवन गवर्नमेंट को भी एक अस्पताल चलाने के लिए बहुत तरह के लाइसेंस की आवश्यकता होती है, बहुत तरह के परमिट की आवश्यकता होती है, बहुत तरह के ऑथराइजेशन की आवश्यकता होती है। अब now for a moment आप रियल ये इमेजिन कीजिए, there is a hospital which is being run by doctors and paramedics and other staff, और इसमें ऐसा कोई नहीं है जिसको कानून की जानकारी है।
hmm hmm जी। <laughs>
यद्यपि जो इंटरनल मिल्यू है, जिस जिस उस अस्पताल को काम करना है या स्वास्थ्य सेवाएं देनी है, उस इंटरनल मिल्यू में स्वास्थ्य सेवाएं देने की प्रक्रिया में सत्तर अस्सी कानून इम्पिंज करते हैं उस पर। और एक लॉ का फंडामेंटल डिक्टम है, ignorance is law of no excuse. अगर आप ये कहते हैं कि मुझे एक्स वाई जेड कानून की जानकारी नहीं है और इस कारण से मेरे से गलती हो गई या मैंने लाइसेंस नहीं लिया या ऑथराइजेशन नहीं लिया या परमिशन नहीं लिया, so this that's not an excuse in the eyes of law. तो इस कॉन्टेक्स्ट में मैंने सोचा कि ये ये बहुत महत्वपूर्ण है कि मेडिकल फ्रेटर्निटी को, जो चिकित्सक हैं या जो चिकित्सा जगत है या स्वास्थ्य सेवाओं का जो परिदृश्य है या जो प्लेटफॉर्म है या जो हेल्थ केयर ऑर्गेनाइजेशन हैं या जो हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, उनको ये बात तो जाहिर है कि एक दो तीन चार पाँच दिन के प्रोग्राम में हम उनको कानून की सारी बारीकियां नहीं समझा सकते हैं, लेकिन इस बात से उनको अभिज्ञ तो ज़रूर करा सकते हैं कि जो वो चिकित्सा सेवा दे रहे हैं और ये समझ रहे हैं बिल्कुल कोर मेडिकल प्रोफेशन है, ऐसी बात नहीं है। The moment a baby is born, there there is a birth of a legal document by the name of birth certificate.
Certificate.
And the moment an individual disintegrates into its building block, it also gives rise to a paper that's known as death certificate. The law covers you from womb to tomb. There is no escape. So I believe, and I believe in it firmly, that every doctor is supposed to be adequately legally literate so as to be able to do his duty in sync with the law of the land.
Right right. Sir, having said that कि आपने जैसे कहा कि फ्रॉम ऊम टू टूम, यानी पैदाइशी से लेके जब तक आप समाधि में समा नहीं जाते तब तक आप लीगल एस्पेक्ट से कहीं ना कहीं घिरे हुए हैं। बिल्कुल सही बात कही सर। कहीं ना कहीं जब आपने ये लैम्प को लेके आपने कुछ सेमिनार्स भी आप कर रहे थे, सब कुछ हो रही थी, तो वहाँ पे आपने जिक्र किया, एक तरफ आपने यूएस के आंकड़ों का जिक्र किया जहां आपने कहा कि सालाना जो है वहाँ पे लगभग लगभग ढाई लाख से पच्चीस लाख तक का जो है वो मोर्टेलिटी हो जाती है ड्यू टू जो कैजुअलिटीज़ हैं वो ड्यू टू मेडिकल नेग्लिजेंस की वजह से हो जाती हैं। यही एक फिगर आपने भारत के लिए दिया जो कि बावन लाख के आसपास का था कि बावन लाख हर साल बावन लाख जो है मेडिकल जो त्रुटियाँ आपने कही, जो मेडिकल नेग्लिजेंस की बात है, ये आपने मेंशन किया कि इसकी वजह से मौतें हो जाती हैं। सर बावन लाख कोई छोटा आंकड़ा नहीं है सर। और एक बात समझना पड़ेगा, ये जो बावन लाख मौतें हो रही हैं, जो त्रुटियों के जो शिकार हो रहे हैं सर, वो सर कहीं ना कहीं कंज्यूमर्स ऑफ मेडिकल सर्विसेज है। तो क्या कहीं ना कहीं हम ऐसा तो नहीं हो रहा है कि दोनों के बीच में हम द्वंद्व पैदा कर दे रहे हैं? हम जहां पे एक डॉक्टर को बचा रहे हैं, वो कहीं ना कहीं त्रुटि करने के लिए अब ज्यादा खुले हो चुके हैं।
जो बातें भी आपने कही कि इस संख्या में डेथ हो जाती है या विदेशों में डेथ का आंकड़ा ये है हमारे देश में, ऐसा नहीं है।
जी
ये कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन गैप है। Mortality data is something else, morbidity data is something else, case of medical negligence data is something else and medical error data is something else. ये चारों अलग अलग चीज़ें हैं, they are mutually exclusive. लेकिन शायद कहने वाले व्यक्ति के द्वारा कहीं शायद क्लैरिटी ना हो या समझने वाले व्यक्ति की समझ में कहीं दोष के कारण ये कम्युनिकेशन गैप पैदा हो जाता है और गलत जानकारियाँ चली जाती हैं समाज में मीडिया के द्वारा। मैं ये स्पष्ट करना चाहूँगा कि alleged act of medical negligence is not equal to error, which in turn is not equal to mortality, and which in turn is not equal to uh, morbidity, and which in turn is not equal to patient safety incident incident. ये सारे सारी चीज़ें बिल्कुल अलग अलग हैं, सारे के सारे के पैमाने अलग हैं, सारे के की परिभाषाएं अलग हैं, सारे का मापदंड और मेजर करने का तरीका अलग है। मैं जो बात कर रहा हूँ या जो विषय वस्तु अभी हमारी बातचीत का है वो alleged act of medical negligence है, ना कि एरर, ना मोर्टेलिटी, ना morbidity, not even patient safety incident.
तो सर उसको आप कैसे फर्क करेंगे?
ज़रूर, ये दैट्स वेरी गुड क्वेश्चन जो आपने कहा, और ये जानना बहुत ज़रूरी है आपके प्राइम टीवी के माध्यम से दर्शकों के लिए कि मॉर्टेलिटी हम तब कहते हैं जब for whatever reason patient की डेथ हो जाती है, वो मॉर्टेलिटी है, that's known to everybody. और जब किसी को बीमारी हुई है और उसकी डेथ नहीं हुई लेकिन कोई लॉस हो गया, उसको मॉर्बिडिटी कहते हैं।
ओके okay,
तो दो बातें होगी, mortality data and morbidity data.
morbidity, right.
जैसे कोविड पेंडेमिक आया, मॉर्टेलिटी डेटा तो कुछ और था, point three percent something like that, जबकि मॉर्बिडिटी डेटा बहुत ज़्यादा था, बहुत लोग अफेक्ट हुए, बहुत लोगों को लॉन्ग कोविड हुआ, पोस्ट कोविड हुआ।
Hmm जी जी
Long COVID, post COVID comes into morbidity. So if you look at what is the what was the morbidity rate for the COVID, it would entirely different.
right,
जब आप देखें कि मॉर्टेलिटी रेट कोविड क्या थी, वो बिल्कुल डिफरेंट है।
जी जी।
अब दूसरी बात पे आते हैं, मेडिकल नेग्लिजेंस एक लीगल वर्ड है, एक, एक it is used in legal parlance and it has got a specific, precise, unambiguous definition, whereas error is a word used in common parlance.
त्रुटि या चूक वो बिल्कुल अलग बात है। और पेशेंट सेफ्टी इंसिडेंट वैसी घटनाओं को कहते हैं जहाँ पे जो मेडिकल साइंस प्रेस्क्राइब करता है कि इस स्पेसिफिक केस में ये काम करना है और वैसे ही किया गया फिर भी कुछ नुकसान हो जाता है, that is patient safety incident. Inadvertent harm इधर उसको कहते हैं जहाँ पता है क्या करना है और वो करने में चूक हो जाती है। अगर मैं ये एग्जांपल दूं कि किसी पेशेंट को पेनिसिलिन का इंजेक्शन देना है तो उसके पहले सेंसिटिविटी टेस्ट करना ज़रूरी है। It is a standard practice of medicine, करेक्ट.
जी बिल्कुल सही बात।
किसी पेशेंट को कोई स्पेसिफिक डायग्नोसिस स्टैब्लिश करना है तो हो सकता है कोई खास हेड इंजरी का पेशेंट है तो सीटी स्कैन करने की ज़रूरत पड़ेगी हमें।
जी।
तो कई बार डिफरेंट बीमारियों के क्रम में उनका डायग्नोसिस करने या ट्रीटमेंट करने के लिए स्पेसिफिक प्रोटोकॉल्स तय हैं।
जी।
जो स्पेसिफिक प्रोटोकॉल हैं उनको अगर हम फॉलो नहीं करते हैं तो वो एरर है। जबकि if we follow all standards, all protocols, all rules, all regulations, all conventions with all best of intentions, if something goes wrong, that is known as patient safety incident. So दोनों बिल्कुल दो चीज़ है। एक में आपने कोई काम कैसे करना है आपको बता रखा गया है, फिर भी आपसे गलती हो गई।
चलिए सर, मैं बीच में थोड़ा सा टोक रहा हूं, लेकिन एक इंसिडेंट को मैं एज अ केस स्टडी आपके सामने रखता हूं। ये हाल ही की बात है दोस्तों, हमारे एक साथी हैं, मैं उनका नाम लेना चाहूँगा, शिल्पी चटर्जी, लेकिन मैं उस संस्था का नाम, क्योंकि ये हमारे बीसीसीआई के कुछ प्रोटोकॉल के माध्यम से मैं उनका नाम मैं यहाँ पे नहीं इस्तेमाल करूँगा। एक बड़ी संस्था, लखनऊ की जानी मानी संस्था में, वहाँ पे एंजियोग्राफी होने जाता है सर, सिंपल एंजियोग्राफी होने जाता है। पेशेंट खुद ड्राइव करके जाती हैं उस इंस्टीट्यूट तक, पेशेंट ऊपर जाती हैं, उन्होंने जो है अपने हस्बैंड के साथ अपना एक सेल्फी तक खींच रखा होता है। At the same time she goes on the table. अब एंजियोग्राफी होती है और एंजियोग्राफी के दौरान मैं नहीं जानता अंदर क्या हुआ, इसलिए मैं उसको टीवी पर बोलना जरूरी नहीं समझूंगा, लेकिन किसी वजह से उनकी मौत हो जाती है। अब बात आती है वहां पे जहां पे भाई आज हर कोई अपने आप में लिटरेट है, एजुकेटेड है, तो आ, उनके हस्बैंड के मन में ये शंका होती है कि कहीं ना कहीं ये मेडिकल एरर और नेग्लिजेंस का कुछ मैटर हो सकता है। तो वो कहते हैं कि क्योंकि कैथ लैब की मशीन में अपने आप में दोस्तों ये जानना बहुत ज़रूरी है कि उसमें एक टेक्नोलॉजी होता है जो कंटिन्यूसली उस पूरे प्रोसेस को रिकॉर्ड करता है और इस रिकॉर्डिंग की मांग की जाती है, लेकिन वो रिकॉर्डिंग नहीं दी जाती। आ, उस संस्था का ये कहना है कि भाई पेशेंट का जो है 99% ब्लॉकेज था, जिस वजह से उनकी अचानक मौत हो गई। जबकि ऐसे कई इंसिडेंट्स, एक और बड़ी संस्था ये हरियाणा में चार केसेस होते हैं एक डॉक्टर के हाथों, बाद में उनको वहां से हटा दिया जाता है, उनको फिर दूसरे इंस्टीट्यूट में, वहां पे भी ये चीज़ रिफ्लेक्ट करता है। ये ऑलरेडी आप प्लीज़ अगर आप इसको पुराने न्यूज़ में छानेंगे तो आपको मिल जाएगा, मैं उसको इस प्लेटफॉर्म पे बताना जरूरी नहीं समझता। लेकिन एक मौत होती है, राइट सर? आज के दिन में वहाँ पे जो डॉक्टर है उनके हाथों ये शायद सेकंड या थर्ड केस ये होता है। सर, अ, जब हम एंजियोग्राफी की बात करते हैं, आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि वो कितना, अ, बहुत ही टेक्निकल और बहुत ही, अ, प्रिसिशन का काम है। और प्रिसिशन का काम जब आता है तो एक्सपर्ट्स करते हैं इस पर से। जब न्यू हैंड के हाथ में जब ये जाता है, जब हम लोग कहते हैं नोविस या ऐसा कुछ लगता है जिसके हाथों आ-, पहले ऐसा कुछ केस हो, हो चुका होता है, अगर उसको फिर से संस्था इस्तेमाल करती है, सर is this error और is this negligence?
Very well put. अच्छा अच्छा मौका है और मैं भी इस मौके का uh, सम्यक उपयोग करना चाहूँगा ये बात बताने के लिए at at the cost of reiteration कि जहाँ पे किसी बीमारी का इलाज करने के लिए या निदान या डायग्नोसिस करने के लिए एक स्पेसिफिक प्रोटोकॉल बना हुआ है, अगर उसका हम फॉलो नहीं करते हैं, उसको नहीं करते हैं फॉलो, तो उसको एरर कहते हैं। जहाँ पे एक व्यवस्था बनी हुई है as to what to do, how to do, what not to do, और वो हम सब फॉलो कर रहे होते हैं, फिर भी कोई नुकसान हो जाता है, तो उसको हम पेशेंट सेफ्टी इंसिडेंट कहते हैं, unintentional harm. We also study that, we also audit that, we also try to find ways and means to reduce that. अब मैं दूसरी बात पे आना चाहूँगा कि medicine is not an exact science, जहाँ टू प्लस टू फोर नहीं होता हमेशा। Medicine is not mathematics. Medicine में एक पेशेंट के फिजियोलॉजी में, पैथोलॉजी में मल्टीट्यूड ऑफ वेरिएबल्स काम कर रहे होते हैं उसकी बॉडी में। अगर एक पेशेंट को डायग्नोज किया गया और एक डायग्नोसिस डी वन बना और उसके बाद पेशेंट्स को अप्रोप्रिएट टाइम के बाद उसको ओटी या लैब, एंजियो लैब में ले जाते हैं, there could be entirely different scenario, more so elderly patients में। So it becomes very difficult to absolutely very precisely forecast the entire chain of event that may happen to a patient. That's not possible because medicine exact science नहीं है। फिर भी out of experience based on law of large numbers बहुत लोगों पे ये प्रक्रिया की गई और एक उसका मानक तैयार किया गया, उस मानक के तहत ट्रेनिंग दी गई और फिर लोग उस मानक को फॉलो करते हुए एंजियोग्राफी करते हैं।
Right, right,
और ये भी बना हुआ है कि एक, एक व्यक्ति कितना एंजियोग्राफी करेगा पर ईयर, ताकि उसका एंजियोग्राफी करने की क्षमता इतनी रहे कि गलतियां ना हो। सो हमारे प्रोफेशन में इनफ सेफ गार्ड हैं। That's why I mean this profession has been in the Guinness book where Guinness book wherein uh, it has been mentioned that कि टफेस्ट एग्जाम पास करके लोग uh, एक, एक क्वालिफाइड स्पेशलिस्ट बनते हैं।
very true, very true, agree. तो सर अभी जैसे आपने कहा कि, अ, मेडिकल नेग्लिजेंस, मेडिकल एरर और इस तरीके से जो केसेस होती हैं उसमें से बस, लेकिन मेरा प्रश्न सिर्फ इतना था कि अगर यहाँ पे अगर उस पेशेंट के हस्बैंड अगर, अ, वो लीगल केस दायर करते हैं तो कहीं ना कहीं पे, अ, जैसे आपने वो किया हुआ है जो मेडिकल प्रोफेशन में भी है और मेडिकल लीगैलिटीज से जो पूरी तरीके से, अ, वाकिफ़ हैं, वही लोग इसको लड़ पाएंगे, राइट और रॉन्ग?
सर बात इतनी सी है, यहाँ पे बात आती है कहीं ना कहीं कि मेडिकल सेफ्टी वर्सेस वो जो कंज्यूमर जो वहाँ पे गया था, जिसने उस सर्विस को वहाँ पे लिया और एक विश्वास के तौर पर लिया, क्योंकि उनका विश्वास होता है कि एक डॉक्टर के हाथ में हम अपने शरीर को उनके हाथ में देते हैं, तो ये मान के चलते हैं कि कम से कम नेग्लिजेंस नहीं होगी, वो एक्सपर्ट डॉक्टर होगा और वहाँ से सेफ्टी के थ्रू से निकलेंगे। एंजियोग्राफी सर एक एक टेस्ट है, राइट सर? एंजियोप्लास्टी तक बढ़े नहीं थे। एंजियोग्राफी एक टेस्ट है और एक टेस्ट कराते हुए अगर मरीज़ की अगर आ, मौत हो जाती है तो नेचुरली जो तीमारदार होता है वो उसको बर्दाश्त नहीं कर पाता, क्योंकि वो इस माइंडसेट के साथ नहीं गया होता है, वो इस सोच के साथ नहीं गया होता है। यहाँ पे सर बहुत क्रिस्प में मुझे बताइएगा कि इस चीज़ को, इसका सॉल्यूशन क्या है, कैसे करके कंज्यूमर की भी जो राइट है वो भी हमारा सेफ रहे और वहीं पे हॉस्पिटल अपना जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी भी पूरा करे और उनकी भी सेफ्टी बाकायदा उनकी भी ज़रूरत है तो वो भी पूरा रहे।
देखिए, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ जो आपके सारे कंसर्न को, जो हमारे दर्शक हैं उनके लिए समाधान कर देगा उसका। मैं आपको I am giving you three case scenarios.
Right,
एक छोटा बच्चा जिसको चेस्ट इन्फेक्शन है या सर्दी खांसी है, कफ कोल्ड है, वो जाता है एक पीएचसी पे, वैस उसी सेम सेम साइन सिम्टम के साथ, वही तकलीफों के साथ, उसी एज का बच्चा वो जाता है एक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में।
जी, राइट, बिल्कुल बिल्कुल, जी, जी,
And again third third child goes to medical college with same sign symptom.
right, डन,
Patient का एज वही है, लक्षण वही हैं, शिकायतें वही हैं, एक समय पहुंच रहा है डिफरेंट जगहों पे, एक पीएचसी पे, एक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पे, एक मेडिकल कॉलेज के पीडियाट्रिक्स डिपार्टमेंट्स में और एक एम्स नई दिल्ली में।
जी जी, जी जी,
और इन चारों जगहों पे उस बच्चे को एग्जामिन किया जाता है, इन्वेस्टिगेट किया जाता है, डायग्नोज किया जाता है और ट्रीट किया जाता है।
जी जी,
फॉर अ मोमेंट हम मान लेते हैं कि इन चारों ही केस में बच्चों की डेथ हो गई। फॉर अ मोमेंट, मैं एग्जाम्पल प्रिज्यूम कर रहा हूँ फॉर अ मोमेंट।
ओके, हाँ,
और उन चारों के पेरेंट्स ने कंज्यूमर कोर्ट में अलीज मेडिकल नेग्लिजेंस का सूट, सिविल सूट फाइल कर दिया।
फाइल कर दिया, जी,
क्या कोर्ट चारों को एक ही तरीके से देखेगी?
okay,
चार death, life lost, four, equally important to each of their family members.
right, right.
Will the jury adjudicate the same way in each of the case?
In my, I think in uh, as far as my layman uh, understanding goes, I think so.
No. Uh, the Consumer Protection Act 1986 and its subsequent implication or invocation to the medical fraternity by virtue of the uh, case that goes by the name of VP Shanta versus IMA in 1994 and the British common law, Supreme Court has adjudicated that कि हमारे देश में जो कंज्यूमर कोर्ट में मेडिकल नेग्लिजेंस केसेस आएंगे उसको ब्रिटिश कॉमन लॉ के पैटर्न पे ही ट्रीट किया जाएगा, because हमारा लीगल सिस्टम कॉलोनियल टाइम से ब्रिटिश सिस्टम से ही फॉलो करता आ रहा है।
Right. Oh, okay, okay.
और ब्रिटिश कॉमन लॉ में जो अब स्टैब्लिश प्रैक्टिस हमारे देश में बन चुका है एंटायर कंट्री में, right from Supreme Court down to just district court में या इवन कंज्यूमर कोर्ट्स में, स्टेट कंज्यूमर कोर्ट में और नेशनल कंज्यूमर कोर्ट में, अगर कोई alleged act of medical negligence आता है तो हम सिर्फ ये नहीं देखते कि उस पेशेंट का आउटकम क्या हुआ। Before taking a decision, before, before coming to a conclusion, हम ये देखते हैं कि उस पेशेंट को इलाज देते वक्त देने वाला डॉक्टर इन चारों केस में अलग था। एक प्राइमरी लेवल पीएचसी लेवल का डॉक्टर था, दूसरा डिस्ट्रिक्ट लेवल का डॉक्टर था, तीसरा मेडिकल कॉलेज लेवल का डॉक्टर था, चौथा एम्स नई दिल्ली लेवल डॉक्टर था।
अच्छा, स्पेशलाइजेशन का जो स्टेट, हाँ, राइट,
दूसरी बात, इन चार तल पे level 1, level 2, level 3, level 4 set of resources different थे। पीएचसी के रिसोर्स बहुत कम होते हैं, एम्स पे सारे रिसोर्स है,
कम हो गया। जी जी
डिस्ट्रिक्ट पे कम है क्योंकि वो नॉन टीचिंग इंस्टीट्यूट है, मेडिकल कॉलेज पे और ज़्यादा है क्योंकि स्पेशलाइज्ड डिपार्टमेंट ऑफ पीडियाट्रिक्स है जहाँ पे एमडी पीडियाट्रिक्स की पढ़ाई होती है।
जी जी
तीसरी चीज़ फिर ये देखते हैं कि सेट ऑफ कंस्ट्रेंट्स क्या थे। हर जगह कंस्ट्रेंट होता है, चाहे एम्स क्यों ना हो।
जी।
तो we always look of set of resources, set of constraints, then we look at the service provider जिसने इलाज दी, वो स्पेसिफिक पेशेंट को जिसने इलाज दी, अगर वो डॉक्टर जो था MBBS plus MD plus 3 years post MD experience, तो कोर्ट ये देखती है कि same level of care, same set of circumstances, same milieu, same set of constraints, same set of resources and same degree, same skill and same length of experience में कोई भी दूसरा डॉक्टर जो किया होता, क्या उसने वो किया है? अगर उसने किया है then the act of और the suit of alleged medical negligence is said to have been disproved.
Okay okay, बहुत अच्छा आपने Sir, बहुत अच्छा आपने ये समझाया और ये वाकई ये हम लोग के समझ के काफ़ी परे होता है जब ऐसी कोई बात घट जाती है, हम लोग इमोशनली।
So we call it, we call it, we call it Bolam's test. मैं थोड़ा आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ, एक एग्जांपल देता हूँ।
जी
एक फुल टर्म प्रेग्नेंट लेडी है, मैंने भी जब पेरिस जा रहा था तो I, I, I faced an incident and in flight when I was, uh, travelling to Paris.
जी।
एक फुल टर्म, uh, प्रेग्नेंट लेडी है, वो ट्रेन में ट्रैवल कर रही है और अगर और she, she enters into labour, अब वहाँ तो ओटी की लेबर की कोई सुविधा अवेलेबल नहीं है और एक जो उसका को पैसेंजर है, मान लीजिए वो डॉक्टर है, he will try to do his best in the set of circumstances with the set of constraints in the moving train and set of resources at hand at his disposal.
हम्म, हम्म, बिल्कुल सही बात है, डॉक्टर है, right right Right,
And any other doctor having the same degree of training, MBBS था, वो MD था, MS था, whatever, वो जो करता अगर उसने किया है, no negligence, because in a, in the, in the, in the labor room of AIIMS and in the moving train is a thousand-fold difference.
वो भी वही करता है। जी जी, right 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 right, बिल्कुल सही आपने बात कही कि हालातों पर नज़र रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हालात कैसे थे, स्पेशलाइजेशन ऑफ डॉक्टर कैसा था, केस को ट्रीट करने का जो अलग-अलग तरीके पर और उसके रिसोर्स के साथ, इसके ऊपर जो है नज़रिया जो है वो बहुत अहम हो जाता है। सर वहीं पे एक बात मैं करता हूँ, कुछ चीज़ें ऐसी भी आती हैं जहाँ पे हो क्या जाता है, हालांकि ये प्रश्न मैं आपसे इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आप एक एसोसिएशन के भी मेंबर हैं और कहीं ना कहीं हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन की बात आती है। जब हम एकेडमी ऑफ हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन की बात करते हैं तो on whole, on the whole एक हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन की जवाबदेही को भी हम यहाँ पे थोड़ा संक्षेप रूप से हम संक्षिप्त में रखना चाहेंगे।
सर, अभी हाल ही में मेरे पिताजी की आ, मेरे पिताजी की देहांत हो जाती है, वो वहाँ पे आरएमएल में एडमिट थे। एनीवेज, उनको एक संस्था में ले जाया जाता है, वहाँ पे वो एडमिट रहते हैं और अगर हम कुछ त्रुटियाँ देखते हैं, हमें लगता है कि नहीं वहाँ पे साफ़ सफाई अभी ठीक नहीं है या जो इलाज होना चाहिए था वहाँ कुछ कमी आ रही है, अगर हम डॉक्टर से प्रश्न पूछते हैं तो क्या डॉक्टर लायबल होते हैं जवाब देने के लिए पेशेंट के तीमारदार को कि नहीं?
<clears throat> As per Indian Code of Medical Ethics 2002 from MCI, ये डॉक्टर की जिम्मेदारी है कि पेशेंट को उसकी भाषा में इलाज के पहले, इलाज के दौरान और इलाज के बाद ज़रूर समझाएंगे। There is no doubt at it.
Sir, MCI abolish होने के बावजूद क्या ये act as it is है?
And and MCI ये एज it is है। एमसीआई का नाम चेंज हो गया, एनएमसी हो गया, नेशनल मेडिकल कमीशन, लेकिन ये medical code of medical ethics 2002 प्रख्यापित है, प्रचलित है और बाध्यकारी है मानो हम, हम सभी लोगों पे।
जी।
तो ये हमारी ड्यूटी है, हमारा फ़र्ज़ है, हमारा दायित्व है कि हम पेशेंट को उसकी भाषा में उसकी बीमारी के बारे में, बीमारी के पहले, इलाज के पहले, इलाज के दौरान, इलाज के बाद ज़रूर बताएं। कहीं कहीं कुछ एक्सेप्शंस हैं जहां देखना पड़ता है कि क्या पेशेंट को उसकी बीमारी के बारे में बताने से कहीं विपरीत प्रभाव तो नहीं पड़ेगा, जैसे कैंसर या सर्टन थिंग्स, तो हम उसमें we give guarded you know disclosure और we talk to someone who is close to the patient.
लेकिन जो Patients के साथ हैं उनको तो बताया ही जा सकता है।
उनको ज़रूर बताई जाती है, उनको बताई जाती है, उनको बताई जाती है, बिल्कुल बताई जाती है।
जी जी।
एक बात मैं और कहना चाहूँगा, सारे मानदंड जो जो हम लोग कहते हैं current best practice of the world, वो यूरोपियन कंट्रीज या वेस्टर्न वर्ल्ड के बने हैं। We are a resource poor country, they are resource rich country. Per capita income में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, परसेंटेज ऑफ जीडीपी जो हम इन्वेस्ट करते हैं हेल्थ में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, डिमांड सप्लाई मैच बहुत ज़्यादा है हमारे यहाँ। वहाँ डॉक्टर्स की नंबर फिक्स है कि एक डॉक्टर कितना पेशेंट देखेगा पर डे में। देखिए हमारे यहाँ ऐसी बात नहीं है, because जितनी भी संसाधन हमारे पास है, आबादी इतनी बढ़ी जा रही है कि वो बोझ, वो लोड कम हो ही नहीं पा रहा है। ये सब भी फैक्टर्स हैं जो शायद कभी-कभी despite best of effort and intention by hospital, doctor, government, society, कभी अनजाने गलतियाँ हो जाती हैं।
लेकिन सर, इन गाइडलाइंस का हैंडबुक क्यों नहीं बन सकता? इन गाइडलाइंस को बाकायदा हर एक हॉस्पिटल में मेंशन क्यों नहीं किया जा सकता? क्योंकि ये एक एजुकेशन का बहुत बड़ा हिस्सा है। एक आम आदमी दीवार पे जो पढ़ता है, जो लिखा रहता है, माफ करिएगा दोस्तों, कहने में बड़ा बुरा लगता है कि आज हमारे देश में दीवारों पर लिखना पड़ता है कि यहाँ पेशाब करना मना है, तब जाके हमारे अंदर ये जागरूकता फैलती है कि यहाँ नहीं करना है। और साहब जहाँ लिखा होता है कि थूकना मना है, वहाँ सबसे ज्यादा थूक पड़ी होती है। तो ये लेवल ऑफ एजुकेशन है, ये लेवल ऑफ शिक्षा है हमारे अंदर, और हम लोग शिक्षा के ऊपर हम लोग कार्यक्रम करते हैं, वो एक तरफ है। लेकिन डॉक्टर साहब, कहीं ना कहीं नहीं लगता कि इन मापदंडों को, कहीं ना कहीं मानदंडों को लिखा जाना चाहिए, इन चीज़ों को जो गाइडलाइंस हैं इनको कहीं ऐसा होना चाहिए कि डॉक्टर और पेशेंट के बीच में क्लैरिटी रहे कि this is clear.
बिल्कुल सही कहा।
जो अस्पताल की गुणवत्ता के मानक को तय करने के भारत सरकार ने बहुत आधार बनाए हैं। क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया ने बनाया है, एन ए बी एच ने बनाया है, एन I R F ने किया है, एन ए ए सी ने किया है। तो अगर आप देखेंगे स्वास्थ्य विभाग ने, उत्तर प्रदेश सरकार ने काफ़ी काम किया है इस दिशा में। अगर आप जाएंगे डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स यूपी में, हर, हर अस्पताल के ओपीडी में आपको राइट्स ऑफ पेशेंट चार्टर लिखा मिलेगा।
बिल्कुल सही बात है
ये प्रयास हो रहा है, लेकिन आपको मैंने कहा कि हमारा देश बड़ा है, लोग बड़े हैं, आबादी ज़्यादा है, संसाधन कम है। प्रयास में कमी नहीं है, न सरकार की ओर से, न समाज की ओर से, न व्यक्ति की ओर से, न संस्था की ओर से।
सर। अंत में एक चीज़ जानना चाहूँगा, <laughs> काफ़ी देर कर दी दोस्तों यहाँ तक आते आने में, लेकिन क्योंकि Career Couch है तो थोड़ा करियर से लेके बात करता हूँ। सर, हैविंग सेड that, आपने इतनी खूबसूरती से सारी बातों को रखा और हम लोग को समझाने की कोशिश की, यही चीज़ मैं जानना चाहता हूँ सर, कितने बच्चे अभी ये प्रैक्टिस कर रहे होंगे कि जो एमबीबीएस एमडी कर चुके होते हैं उसके बाद वो वाकई सोचते हैं कि अब हम एलएलबी के ऊपर चले जाएं। ज़्यादातर लोग अपने ही प्रैक्टिस में आगे बढ़ते हैं, तो वो इसका आज के दिन में कितनी ज़्यादा डिमांड है, इसको करने का सेंस क्या है, आपका क्या सजेशन है बच्चों को जो अभी एमबीबीएस कर रहे हैं या करने जा रहे हैं, तो प्लीज़ इसके बारे में थोड़ा सा संक्षेप में बताएं।
जैसे मैंने बताया कि आज स्वास्थ्य सेवाओं को मुहैया कराने के लिए या कराए जाने के लिए या कराए जाने वाली संस्थाओं के ऊपर कम से कम अस्सी नब्बे कानून लागू होते हैं और ये चिकित्सक को नहीं पढ़ाया जाता है। तो आज इसकी आवश्यकता है कि डॉक्टर्स को after having been trained in specific speciality हम थोड़ी कानून की जानकारी भी दें। इस संबंध में देश में कुछ शीर्षस्थ विश्वविद्यालय या इंस्टीट्यूट्स ने डिप्लोमा इन मेडिकल लॉ और सम डिफरेंट नाम से पाठ्यक्रम शुरू किए हैं। लखनऊ में भी जल्द ही यहाँ पे एक, एक इम्पॉर्टेंट यूनिवर्सिटी ने कोशिश करी है और ये प्रयास अभी चल रहा है, जहाँ पे मेडिकल ग्रेजुएट्स या पोस्ट ग्रेजुएट्स के लिए, इवन फॉर लॉयर्स के लिए law in medicine and medicine और मेडिसिन इन लॉ पे डिप्लोमा प्रोग्राम शुरू करने की कवायद जारी है। एक बात मैं और कहना चाहूँगा कि आज स्टूडियो में, प्राइम टीवी के स्टूडियो में मैंने जो भी बातें रखी हैं, ये बातें मैं एक in the capacity of professional रखी है, इसका मेरी सेवा से या S D P G I M S में मेरी सर्विस से कोई सरोकार नहीं है। और मैं यहाँ पे मौजूद हूँ president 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 या president regional chapter UP academy of hospital administration.
as a part of AHA. Right sir. Sir बहुत बहुत शुक्रिया आप हमारे कार्यक्रम में आए, आपने हमारे दर्शकों को इतनी खूबसूरती से, मैंने कुछ ऐसे भी प्रश्न डॉक्टर साहब से पूछे जो वाकई इस समय थोड़े कटु सत्य थे, थोड़ा स्पाइसी था, लेकिन डॉक्टर साहब ने कहीं हिच हिचकिचाया नहीं, बहुत खूबसूरती से बात को रखा। और शायद इस यही कारण है कि डॉक्टर आर हर्षवर्धन जो हैं वो बहुत बड़ा नाम है मेडिकल फैटर्निटी में। और जब कभी ऐसी कोई दिक्कतें आती हैं जहाँ पे लीगल टर्म्स आ जाती हैं, फंस जाते हैं और लीगैलिटी इश्यूज आ जाते हैं, जहाँ तीमारदार को ये लगता है कि उनके राइट्स का हनन हुआ, डॉक्टर्स को अनसेफ फील होता है, वो इनसिक्योर्ड हो जाते हैं कि भाई जो हमारी सिक्योरिटी के साथ खिलवाड़ हो रहा है, तो वहाँ पे ये जो एएचए है, फिर जो लैम्प की जो मैंने अभी हम लोग बात कर रहे थे, वहाँ पे ये प्रोसेसेस बहुत कारगर सिद्ध होती हैं। और शायद आगे चलकर हम लोग कुछ ऐसा देखें जहाँ कंज्यूमर्स और प्रैक्टिशनर्स का एक, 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 एक साथ लिया हुआ कुछ एक सेट ऑफ कुछ बनाया जाए जहाँ दोनों चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से हैंडल किया जा सकता है।
बिल्कुल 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 बिल्कुल, बहुत आवश्यकता है इसकी, इसकी बहुत आवश्यकता है एंड we will do, हम कोशिश कर रहे हैं।
राइट सर।
बिल्कुल,
तो सर मैं फिर से आपसे गुजारिश करूंगा इसी तरीके से हमारे कार्यक्रम में आते रहें और बार-बार हमें बताते रहें इसी प्रकार के कुछ इश्यूज़ के बारे में, हम आपको बुलाते रहेंगे। बाकी हमारे जो मेडिकल एस्पिरेंट्स हैं वो आपसे हमेशा सुनना पसंद करते हैं और ऐसा करते रहेंगे। तो सर Career Couch में हमेशा प्लीज़ बने रहिएगा इसी आशा के साथ।
बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इस प्राइम टीवी के मंच का माध्यम दिया ताकि जो गलत फहमियां हैं वो भी दूर हों और जागरूकता फैले, जिसकी काफ़ी ज़रूरत है। Thank you very much, thank you.
Thank you sir.
Hello friends, तो आज हम लोगों ने बात की Dr. Harshawardhan जी से, जिन्होंने बहुत ही खूबसूरती के साथ हमें मेडिकल लॉ एस्पेक्ट्स के बारे में बताया। दोस्तों, ये बहुत ही एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन आज हम लोग को पता चला, जो कि एमबीबीएस डॉक्टर्स है वो अपने एमबीबीएस और एमडी फिनिश करने के बाद लॉ की दुनिया में आ सकते हैं, लॉ एज अ करियर भी वो चुन सकते हैं, बिकॉज जो डॉक्टर्स होते हैं वो बहुत ही अच्छे से लीगल एस्पेक्ट्स को भी समझ सकते हैं। तो डॉक्टर प्लस लीगल ये दोनों मिक्स करके वो एक अपना न्यू करियर एस्पेक्ट चूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने इस हफ्ते और अगले हफ्ते भी हम लोग लीगल लाइन, लीगल करियर के ऊपर ही आपसे बातचीत करेंगे, बिकॉज हम नेक्स्ट वीक भी आपको कुछ नया आयाम जो है लॉ के दुनिया में ही आपको बताएंगे। बिकॉज जब आप लोग क्लैट चूज़ करते, जब क्लैट टेस्ट के लिए आप लोग अपीयर करते, तभी आपके दिमाग में आ जाता है कि बी एल एल बी करना है, बी कॉम एल एल बी करना है और बी बी एल एल बी भी करना है। तो आप लोगों को जो है हम लोग बहुत ही अच्छे से एक नंबर ऑफ ऑप्शंस देंगे जो आपके लिए इजी होता है चूज़ करने के लिए। तो हाँ दोस्तों, फिर से एक बार बता देती हूँ, हमारे शहर में आ चुका है Career Couch गुरु, और जो कि हजरतगंज सेंटर ऑलरेडी ओपन हो चुका है एंड बहुत जल्द हम आने वाले हैं गोमती नगर सेंटर में। तो दोस्तों, Career Couch गुरु आपके लिए इसी तरीके से न्यू न्यू करियर चॉइसेस हर हफ्ते बताते रहते हैं ताकि आपको करियर चूज़ करने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो दोस्तों, इसी तरह न्यू इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट्स के साथ देखते रहिए Career Couch with Shubhankar और देखते रहिएगा हर रविवार रात के 9 बजे only on Prime TV. Thank you so much, take care, bye bye.